Vrinda Vlogs में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। दोस्तों, आज जो हम चर्चा करेंगे और वीडियो शेयर करेंगे वो मशहूर और खूबसूरत भारतीय नृत्य अभिनेत्री SitaraDevi जी के बारे में, उनके बारे में जानेंगे। दोस्तों, SitaraDevi जी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और आज वो सभी जानेंगे। SitaraDevi जी हमारे देश की भारतीय शास्त्रीय कथक शैली की एक बहुत ही बेस्ट नर्तकी रह चुकी हैं। तो इनका जो पर्सनल लाइफ है और इनका जो अपना करियर ग्राफ रहा उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, SitaraDevi जी की जो नृत्य शास्त्रीय कथक शैली की एक भारतीय नर्तकी, एक गायिका और एक अभिनेत्री रह चुकी थी। कम उम्र में देवी रविंद्रनाथ टैगोर से मिली, जिन्होंने उन्हें कथक जैसी खोई हुई भारतीय प्रदर्शन कलाओं को पुनर्जीवित करने के लिए प्रोत्साहित किया। दोस्तों, इनकी पर्सनल लाइफ में स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले इनका जन्म जो हुआ था वो 8 नवंबर 1920 कोलकाता में हुआ था और ये मैरिड थी और भारतीय नृत्यांगना रह चुकी थी। दोस्तों, इनका जो परिवार था वो माता का नाम मत्स्य कुमारी, पिता सुखदेव महाराज, भाई का नाम चौबे और पांडे, बहन का नाम अलकनंदा। पति दोस्तों ये चार बार शादी की। तो पहले पति हैं प्रताप बरोट, श्री देसाई, नाजिर अहमद खान और के आसिफ। इनके एक ही बेटे हैं रंजीत बरोट और इनके जो टीचर रह चुके हैं वो सुखदेव महाराज। इनके पिताजी खुद इनके कथक के टीचर रह चुके हैं, उन्होंने ही इनको तालीम दी। दोस्तों, SitaraDevi जी का जन्म जो इनका प्रारंभिक जीवन रहा वो 8 नवंबर 1920 को कोलकाता में हुआ था, जो उस वर्ष दीपावली के भारतीय त्यौहार की पूर्व संध्या यानी धनतेरस के त्यौहार के साथ हुई थी। सौभाग्य की देवी के सम्मान में उनका नाम धनलक्ष्मी रखा गया, जिनकी उस दिन पूजा की जाती है। देवी का पैतृक परिवार ब्राह्मण विरासत का था और वाराणसी शहर से था, लेकिन कई वर्षों तक कोलकाता में बसा था। उनके पिता सुखदेव महाराज एक ब्राह्मण सज्जन और संस्कृत के वैष्णव विद्वान थे और उन्होंने कथक नृत्य रूप सिखाने और प्रदर्शन करने के लिए अपनी घर गृहस्थी चलाते थे। तो SitaraDevi जी की माँ मत्स्य कुमारी और उनका परिवार प्रदर्शनकारी कलाकारों के समुदाय से था। उन्होंने अपने पिता से नृत्य सीखा, जिन्होंने अपनी बेटियों और बेटों सहित बच्चों को नृत्य सिखाने के लिए एक स्कूल की स्थापना की। उस समय की परंपरा की तरह देवी का विवाह तब होना था जब वो 8 वर्ष की एक छोटी लड़की थी।
और उसके बच्चे दूल्हे का परिवार विवाह को औपचारिक बनाना चाहता था। हालाँकि उसने विरोध किया और एक स्कूल में रहना चाहती थी। उनके आग्रह पर शादी नहीं हुई और उन्हें कमच्छागढ़ हाई स्कूल में भर्ती कराया गया एजुकेशन के लिए। स्कूल में रहते हुए सावित्री और सत्यवान की पौराणिक कहानी पर आधारित नृत्य नाटिका को स्कूल के छात्रों द्वारा आयोजित किए जाने और सांस्कृतिक कार्यक्रम में प्रस्तुत करती थीं। दोस्तों, प्रदर्शन के लिए उनकी भूमिका तय की और उन्हें अनु, अनुक्रम में अपने सह कलाकारों को नृत्य सिखाने का भी काम सौंपा गया। धन्नो यानी SitaraDevi जी के रूप में नामित किया गया था। उनकी बड़ी बहन तारा की देखभाल करने और उसे नृत्य सिखाने का काम भी उनको सौंपा गया। दोस्तों, इनका जो पर्सनल लाइफ है, SitaraDevi जी ने चार बार शादी की। उनके पहले पति श्री देसाई थे, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। उनके दूसरे पति अभिनेता नाजिर अहमद खान थे। उनके बीच उम्र का अंतर 16 वर्ष का था और नाजिर की पहली पत्नी सिकंदरा बेगम हमेशा मौजूद थी। धर्म का भी गहरा अंतर था, खान का मुस्लिम होना और SitaraDevi का हिंदू होना। इस शादी में प्रवेश करने के लिए सितारा ने इस्लाम धर्म कबूल किया। यह विवाह अल्पकालिक और निसंतान दोनों था। जल्द ही उनका तलाक हो गया। SitaraDevi जी की तीसरी शादी फिल्म निर्माता आसिफ से हुई, जो न केवल उनके दूसरे पति के चचेरे भाई थे बल्कि सिकंदरा बेगम के भी भाई थे। तो यह शादी भी बहुत लंबे समय तक नहीं चली और निसंतान रही। अपने तीसरे तलाक के बाद सितारा जी ने गुजराती विरासत के एक हिंदू सज्जन प्रताप बरोट से शादी की और दंपति का एक बेटा रंजीत बरोट था, जिसका जन्म 1950 में हुआ था। दोस्तों, इनका और भी लाइफ जो रहा वो स्ट्रगलफुल रहा। जब वो 11 वर्ष की थी तब उनका परिवार बम्बई चला गया। बम्बई पहुँचने के बाद दे, SitaraDevi जी ने आतिया बेगम पैलेस में एक चुनिंदा दर्शकों के सामने कथक का प्रदर्शन किया, जिसमें रविंद्रनाथ टैगोर, सरोजिनी नायडू और सर कावसजी जहांगीर शामिल थे। उनकी शुरुआत जहांगीर हॉल मुंबई में हुई थी, जो उस समय मेट्रो के सांस्कृतिक जीवन का केंद्र था। जब वह 12 साल की थी तब SitaraDevi जी को निरंजन शर्मा, एक फिल्म निर्माता, एक निर्देशक द्वारा भर्ती किया गया था। उन्होंने उषा हरन नगीना वतन, जो कि 1938 और 1957 में मदर इंडिया में उन्होंने एक लड़के के रूप में होली नृत्य किया और यह किसी भी फिल्म में उनका आखिरी नृत्य था। उन्होंने फिल्मों में नृत्य करना बंद कर दिया क्योंकि वे शास्त्रीय नृत्य कथक में उनके अध्ययन पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रहे थे। दोस्तों, इनको जो अवार्ड मिला वो 1969 में संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार का अवार्ड मिला। और इनकी जो दोस्तों SitaraDevi जी का जो जगह रहा, इनका जो कर्मभूमि रहा वो मुंबई रहा, भारत रहा। और इनका सारा कुछ बहुत ही अच्छा रहा। इनका जो अपनी लाइफ थी पर्सनल से लेकर के इनका जो अपना करियर ग्राफ रहा, उन्होंने विदेश में भी, देश विदेश में भी जाके अपना कथक नृत्य का प्रदर्शन किया और कई सारे अवार्ड जीते। दोस्तों, इनकी जो मृत्यु हुई वो 25 नवंबर 2014 को मुंबई में हुई। तो इस तरह से SitaraDevi जी के बारे में मैंने कुछ उनकी जानकारी शामिल की। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को इनकी जानकारी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.